Hello students, आज स्टेट लाइन का एक क्वेस्टन करेंगे, 11th क्लास NCRT का क्वेस्टन है, इस लाइन की ओरिजन से दिस्टेंस पी यूनित है, इस लाइन की ओरिजन से दिस्टेंस है क्यू यूनित, तो हमें यह एक्वेस्टन प्रूव करना है, तो करते हैं कॉस्टन स्टार्ट, मालो यह ओरिजन है, तो एक लाइन हमने यह ले ली, जिसकी एक्वेस्टन है, एक्स कोस थीटा माइनस वाइ साइन थीटा माइनस के कोस तू थीटा इक्वल टू जीरो, और इस लाइन की ओरिजन से दिस्टेंस है, पी यूनित, यह दिस्टेंस कितनी है, पी, ऐसे ही एक दूसरी लाइन है, माल लेते हैं, वो यह ले लेते हैं, कुछ भी लेते हैं, मतलब रफ फिगर हैं, और माल लेते हैं, इस लाइन की ओरिजन से दिस्टेंस है, पी यूनिट, क्यू, यह क्यू यूनिट से हैं, और इसकी एक्वेशन क्या है, एक्स सेक थीटा, वाई को सेक थीटा, माइनफ के इक्वल टू, जीरो, तो हम क्या करना होगा, मैं यह आपे, पी एंड क्यू निकालने यह, फीक है, तो पी और क्यू कैसे निकलेंगे, उसके लिए मैं फ lawsuits, याद करना पड़ेगा, परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजन, origin से perpendicular distance कितनी होती है पहले मैं formula लिख देता हूँ यहाँ formula लिख देते हैं किसी point की किसी line से distance अगर हमारे पास point है x1, y1 और line है ax plus by plus c equal to 0 तो यहाली distance कितनी होगी mode में यह point इसके अंदर रख देते हैं ax1 plus by1 plus c upon under root में a square plus b square तो यह वाला formula यूज करके हम आगे question continue करते हैं तो we have p equal to यह original distance line की यहाला formula अप्लाइ करते हैं modulus of x और y की जाएके 0 put करेंगे तो 0 minus 0 minus k cos 2 theta upon में a square plus b square a मतलब x का coefficient b मतलब y का coefficient यह होता 1 तो यहां से में p की value मिलगी k cos 2 theta upon 1 end ऐसी अब q निकालते हैं यह side में हमने region देई दिया है तो q के लिए इसके अंदर x और y की जगे 0 put करेंगे under root में sec square plus cosec square easy question नहीं क्योंकि हमें देखो p और q origin से distance दे रखी है तो हमने p और q की value यहां से निकालके फिर हम इसके अंदर put कर देंगा तो q कितना आ गया k upon इसको sin cos में change कर लेते हैं यह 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 कुल मिलाके यह आ जागा के साइन थीटा कोस थीटा अपन अंडर रूट में साइन स्क्वेर प्लस को स्क्वेर यह हमारा हो गया वन तो हमने p और q दोनों की value निकाल ली बस अब question में दिक्रत नहीं आएगी तो हमारी question क्या था left hand side क्या थी p square plus 4 q square तो उसमें p की value रख देते हैं यह वाली k square cos square 2 theta plus 4 q की जगे यह रख देते हैं sin square theta cos square theta अब इसको solve करके हमें कितना लाना है इसको solve करके हमें लाना है k square बहुत आराम से आएगा इसको मैं ऐसे लिख सकते हैं 2 sin a co से होता है sin 2a तो यह होगा sin 2a का square k square common ले लेते हैं और सभी को पता है कि sin square plus q square one होता है तो equal to k square means right hand side तो इस तरह से हमने prove कर दिया p square plus 4 q square equal to k square इन दोनों line की origin से distance given थी p और q वो निकाल के by using distance formula from a point तो उमीदह सबको समझ में आ गया होगा तरह कि अ